हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबिपी लाइब देखे कोविड नाइंटीन के मरीजों के उच्छेत इलाज और बीमारी से मरने बालों के शव को अस्पतालों में गरेमा पूर्ण तरीके से रखे जाने पर सुप्रम कोट में सुनवाई जो अपसे अदालत की तरफ से वो आपके सामने रख रहे हैं मीडिया से मरीजों की दुर्दशा की जानकारी मिली कोविड टेस्ट की संख्या भी कम कर दी गई है मुंबई में रोजाना सोलह से सत्रा हजार टेस्ट हो रहे हैं जबकि दिल्ली में सिर्फ साथ हजार से भी कम टेस्ट कि किये जा रहे हैं रोजाना तो कोट ने का है मीडिया रपोर्ट से मरीजों की दुर्दशा की जानकारी मिली है मरीजों को शव के साथ रहना पड़ रहा है ऑक्सिजन जैसी सुविधा नहीं मिल रही है आगे कोट की तरफ से कहा गया कि लोग मरीज को लेकर इधर उधर हाली पड़े हुए हैं तो भरती आकर्कार मरीजों को क्यों नहीं किया जा रहा इतनी दिक्कते मरीज़ों को क्यों आ रही हैं यो यो टमाम सवाल जो सुप्रम कॉर्ट ने आज उठाए अपनी बातों के दरिये सुप्रम कॉर्ट ने जो काहा हूर जमीन पर देख रहा है। कोई लोग इलाज के लिए भटक रहे हैं। जो दूसरी बिमारियों से पीड़े था हैं उनको भी कोरोना काल में इलाज नहीं मिल पा रहा। रिपोर्ट देखिए। जो लोग एमस में इलाज के लिए इंतजार कर रहे हैं उन्हीं में से एक है सीतावणी बिहार के सुशील कुमार सुशील कुमार भी यहां पर रोजाना एमस सक पहुचते हैं इस उमीर के साहरे कि ओपीडी अगर खुली हो तो अपना चेकप करवा सके सुशील क्या दिक्कत है आपको और कपसे यहां पर फटे हुए यहां फरवरी से सर फटे हुए फरवरी 2019 से और बोले सर अब क्या दिक्कत हो रही है तिक्कत अभी खिलाल कुछ नहीं है बस मुझे एक सारा दिखाना है पर्मोनरी भी भांग दिखाते है सर मैं दो तिन चक्कल लगा रहा हूं लेकिन कोई नहीं सुन रहे है बोलने ओपीडी बांद है यहीं दिक्कत अब आप लोगों को देखा ही नहीं जा रहा है तो आप लोगों को क्या बताया जा रहा है कि हेलफ लाइन नंबर इस पर कॉल करके पूछते रही है कब ओपीड सब्सक्राइब को देखें बिहार के हाजिपूर के रहने वाले राम प्रकास शर्मा दिल्ली में फसे हुए राम प्रकास शर्मा अपने बेटे अशोग का ब्रेंट यूमर के सिकाई के लिए एमस आये थे लेकिन कोरोना की विज़से ओपीडी बंद हो गई जिससे इलाज पूरा नहीं हो पाया समवादाता अंकित गुपता की रिपोर्ट इक तरी नहीं तक सिकाई होनी थी? इसलिए नहीं होता और सही से काम चलना होता अपताल में तो क्या मर्च में ही इनका हो जाता है? जी मार्च में ही हो जाता है अपर इसलिए रुके हुए हैं इसलिए आप लोगों कुछ पताया गया कि कितने दिनों बाद यह सिकाई पूरी हो पाईगी कब आप आप शापाऊंगे? तो तो तीस दिन के सिकाई था सर उसके बाद बिच-बिच में मसिन खड़ाब हो गया किनसे फिर हर्ताल हो गया चुटी हो गया किनसे तो फैसे होगा किनसे वही कारण किनसे उसके बाद उधर ले गए हर्ताल में चले गया उधर किनसे दू दिन किनसे दू दिन किनसे उधर बीच से बातने वाला है था वहां इसकूल में खॉने थे इसुसरा से तो वी कल से बंढ है खाना अग्ए अजमी पूल के नीचे थे तो किने से बातने वाले जा रहा है थे तो मुझे खाना की न से दिया है पूरी उसके बाद हम चले जाएंगे अच्छा एबीपी नियू समभात आता सुरुभी काक को लेडी हाडिंग अस्पिताल के बाहर सरोज मिली सरोज के पिता को को पूरोना पॉजिटिव पाए गया और इसके बाद एलेंज़ेपी अस्पिताल में उन्हें भरती किया गया ज जिनकी उन्हें दवा नहीं दी जा रही है इसे लेकर सरोज परेशान है आडिंग अस्पिताल आई है तो आपके पिता जो है क्या वो कोविट पॉजिटिव हैं जी है पता चला था कि वो कोविट पॉजिटिव हैं उसके बाद कैसे उनके इलाज के लिए जो है आप अस्पितालों में गई पूरे उसका पूरे अपने सफर के बारे में पांस तार पस जा रही है उसके बाद मेरे पापा कोरोना पॉजिटिव निकले हैं तो प्लीज आप इनको एडमिट कर लो तो नहीं दो गंटे तक हम को ऐसी रखा खड़े कोई एडमिट नहीं करा और फिर पेपर जब हमारा देखे उन्होंने उसके बाद फिर बोल जाएगे इनको घर देख बाल करो यहां पर यहां बैड़ खाली नहीं है फिर हम वापी से अपने रात के बारे बजी अपने घर पर लेकर चले गए लेकर चले गए और फिर अगले दिन फिर डिस्पेंसरी वाले ने फोन किया कि आपको किसी तरह की कोई मदद चाहिए आपको मरीज पॉजिट निकले हैं तो घर में में आख का ना का कैसे डॉक्टर को दिखाऊंगी तो आप इनको होस्पिटल ले जाओ और वहीं पर इनका इराज करवा हूँ तो फिर उन्होंने लोकला है कि में होस्पिटल में लेके गए उनको एंबुलेंस में और फिर वहां पर जाके आज तीन द निके ध़ारियाः आता है तो वहां पर नहीं मिल रही है तो मेरे फॉन में उनके बाके लोकी तो मैं जोड़ोग्टर है एन्टिटी बैंटेटिस है आई सोपड़ी में दिखाती हूँ तो मैं उनसे हैर प्ले सको हूँ कि कि सोथ ही को या मुझे कोई दवाई लिखके दे ताकि मैं उनको पोचा सकू ताकि उनका मेरे जरिया ही उनको दवाई मिल सके अरे भीजर कोई ऱ्राइब召ाम लाई कि अरे लाई टक लिनका मेरे जिनका मेरे